उत्या प्रदेश के जरा मुरादबाद जन्पत के थाना मुंडा पाने चेतर के पेपचपुरा गाउं में पशु में पके की बिमारी ने को राम अचा दिया है तीन दिन के अंदर लगभग 10 से 12 पशु की मृत्य हो चुकी है मृत पशु स्वामियों का कहना है कि कई बार चिकित्सा पशु अधिकारियों को हमने गाउं में बिमारी की सूचना दी लेकिन कोई भी पशु चिकित्सा अधिकारी गाउं में बिमारी का लाज करने नहीं आया जिससे पशू चिकितसा विभाग की बड़ी लाफरवाही सामने आई है और गाउ में पके की बिमारी से पशू विकलांग हो रही है और उनके मुझ से जाग निकल कर पशू की मौत हो रही है जिससे गाउ में एक कोहराम समचा हुआ है और पशों की लगतार मृत क्यों होती चली जा रही है मृत पशों स्वामियों का कहना है कि पशों चिकित्सा वभाग की टीम गाउं में आए और जो बीमारियां पशों में फैली हुई है उसका इलाज करे अब देखने वाली बात ये होगी कि जिस तरह से पशों पक्षी बीमारी का शिकार होकर मौत के घाच उतर रही है क्या पशों चिकित्सा दिकारी और डॉक्टर गाउं में आते हैं और पशों का अलाज करते हैं या फिर ये बीमारी इसी तरह पशों को मौत के घाट उतारती रहेगी और पशों जगतसा वभाग आंखे मूद कर बैठा रहेगा कोई काम में हमारे बहुत खतम हो गई मौपका है पानी दे रहे हैं और मौसर प्रकराइब और पाइं डाला है कई डंगर मठ चुके हैं मेरी भी हैं अच्छे जैसे आप जान पर लेते हो बच्चों की शादी के लिए कैसे क्यों लेकिया परेसाने लेते हैं लेते हैं यह परे अब चारें ड्यांसर को आना चाहिए साथ हमारे पर्सुशाई जाना चाहिए हम परेशान लोग लड़ी बादमी हैं यह परेसान है बहुत ही परेसान है यह प्रेसान है सोच लेगों सब्सक्रीय है क्या बीमारी यह लंग्णै हो रहे हैं चाले पूमें लिकल ले और 4 यह पाच्छे दिन से बहुत तक रहा हुए था यहां पर को स्वास्ट की टीम आई अभी था नाई कोई नहीं आई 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 अगी तर इनको पहरों में चलने में कोई पके नाम की बीमारी होती है वो बतारा है बाकि इनके मुझे शाले पढ़ जाते हैं उसके बाद यह कि अभर मर चुके हैं अच्छा किराम बर्दानों आप किसी स्वास्त के अंदर में सिकायद की स्टीच के अपने अभी तो नहीं आज ही बताया लोगों ने आगे तो इसलिए मैंने एडियो पर प्रूफून किया था अब में जी जानकारी भी नहीं है कि अभी कोई स्वास् करें चातो है बस कोई टीम आए और गाउं में आकर टीके लगागे और इस बीमारी के बादें करें चाहें